Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम जिस मेडिसिन के बारे में बात करेंगे वो गांव में सबसे ज़्यादा बिकता है और सबसे ज़्यादा यूज करने वाला ये मेडिसिन है। सबसे ज़्यादा इसके पेन किलर के रूप में दर्द बुखार को ठीक करने के लिए इस टेबलेट का यूज करते हैं लोग। लेकिन आज हम जानेंगे इस टेबलेट की पूरी जानकारी, संपूर्ण जानकारी, जिसमें जानेंगे इसकी मार्केट प्राइस क्या है, इसके अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स है, इसे किन किन बीमारियों में यूज कर सकते हैं, साथ में जानेंगे इसके डोज, साइड इफेक्ट्स और कुछ सावधानियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप इस video में अंत तक बने रहिए ताकि आपको combiflam tablet की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। Friends, यह मेडिसिन जो है नॉन ओपियाइड एनाल्जेसिक ग्रुप की मेडिसिन है और यह मेडिसिन जो है सनोफी इंडिया लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया मेडिसिन है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो थर्टी एट रुपीज सेवन पैसा है, यानी अड़तीस रुपया सात पैसा। तो आपको अड़तीस रुपया में किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। आपको ये गांव में भी किसी भी दुकान पे भी मिल जाएगा। और इसके एक स्ट्रिप में ट्वेंटी टेबलेट आता है, बीस टेबलेट का एक पत्ता आता है। और इसकी composition की बात करें तो इसके अंदर Ibuprofen जो है 400 मिलीग्राम है और Paracetamol जो है 325 मिलीग्राम है। और इसका use की बात करें तो जैसे कि ये एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक और एंटी इन्फ्लामेटरी का कार्य करता है, तो दर्द बुखार को ठीक करने के लिए, साथ में सूजन को ठीक करने के लिए इस टेबलेट का use किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति को सिर में दर्द हो रहा हो, तेज बुखार हो, बॉडी में पेन हो, शरीर में दर्द हो, कमर में दर्द हो, चाहे बॉडी में कहीं भी दर्द हो, जैसे कमर का दर्द हो, हड्डियों में दर्द हो या ज्वाइंट में दर्द हो, हड्डियों के जोड़ों में दर्द हो रहा हो, चोट या घाव घाव लगने के कारण दर्द हो या घाव फोड़े फुंसी का दर्द हो रहा हो या पीरियड का दर्द हो, उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का use किया जाता है। दांत का दर्द हो या सूजन को भी ये कम करता है, क्योंकि ये एंटी इन्फ्लामेटरी का रूप में भी, एंटी इन्फ्लामेटरी के रूप में भी कार्य करता है, तो ये सूजन को भी कम करता है। गठिया के पेशेंट में भी गठिया दर्द हो, गठिया के कारण दर्द हो, तो उस कंडीशन में भी इस टेबलेट के use किया जा सकता है। यानी बोल सकते हैं किसी भी प्रकार का दर्द हो उसे ये ठीक कर देता है, कम कर देता है। और इसके डोज की बात करें तो एडल्ट में एक एक टेबलेट दिन में दो से तीन बार खाना खाने के बाद दिया जा सकता है। इसे सुबह में, दोपहर में और शाम में या दो टाइम ही दीजिए। ज़्यादा ज़रूरत पड़ने पे उसके बाद ही, ज़्यादा ज़रूरत पड़े तभी इसे तीन टाइम यूज करें। और वजन के अनुसार देखा जाए तो Ibuprofen जो है तीन से छः मिलीग्राम पर केजी वेट के अनुसार दिया जाता है और Paracetamol दस से पंद्रह मिलीग्राम पर केजी वेट के अनुसार दिया जाता है। तो 6 से 12 साल के बच्चों में 100 एम जी Ibuprofen दे सकते हैं और Paracetamol 125 मिलीग्राम दिन में दो से तीन टाइम दे सकते हैं।
और साइड इफेक्ट्स की बात करें, Nausea होना, वोमिटिंग होना, घबराहट, सांस फूलना, पेप्टिक अल्सर, ओवरडोज लेने से पेप्टिक अल्सर भी ज़्यादा दिनों तक लेने से पेप्टिक अल्सर भी हो सकता है। और ओवरडोज लेने से लीवर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम भी हो सकता है, आंखों का बीमारी होना, एलर्जिक कंडीशन भी देखने को मिल सकता है, जैसे चेहरे पे सूजन आ जाना, मुंह पे सूजन आ जाना, गले में सूजन जाना, सूजन आ जाना, स्किन रैशेज और स्किन इचिंग भी हो सकता है, शरीर में खुजली और चकते भी होना हो सकता है। इसके साइड इफेक्ट्स ये हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ और साइड इफेक्ट्स देखने को मिले और या ये मिले तो आप इस टेबलेट का यूज करना बंद करें और अपने डॉक्टर से दिखाएं। और सावधानी की बात करें तो जिन व्यक्तियों को पेप्टिक, पेप्टिक अल्सर हुआ हो उन्हें इस टेबलेट का यूज नहीं करना चाहिए। छोटे बच्चों में इस टेबलेट का यूज ना कराएं। बच्चों के लिए इसका सस्पेंशन आता है, उसका यूज करा सकते हैं। प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में, अस्थमा का पेशेंट में, जिन व्यक्तियों को लीवर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम हो और हार्ट रिलेटेड किसी को प्रॉब्लम हो तो उस कंडीशन में इस टेबलेट का यूज ना कराएं। और ये बिना डॉक्टर की सलाह से भी ले सकते हैं, लेकिन कोई भी दवा बिना डॉक्टर की सलाह से लेने से पहले लेने से कोई प्रॉब्लम भी हो सकता है, इसलिए आप डॉक्टर की सलाह से इस टेबलेट का यूज करें। और ये आपको कहीं भी मिल जाएगा, आपको गांव में भी किसी भी दुकान पे आपको मिल जाएगा आसानी से और सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये था Combiflam tablet की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हमेशा इसी तरह का video अपलोड करता रहता हूँ।